जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube चैनल railway_tak में। तो दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं group-D में जो कैंडिडेट अभी न्यू ज्वाइन करने वाले हैं तो उनको स्टार्टिंग में सैलरी कितनी मिलेंगी और उनका इंक्रीमेंट के बाद कितनी सैलरी बढ़ जाती है। जैसे कि आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं, south western railway Mysore division की ये है मार्च मंथ 2023 की पे स्लिप है, जिसमें कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कैंडिडेट की जो पर्सनल डिटेल्स है उसमें आप यहाँ पर कैंडिडेट का नाम, इसके बाद पद यानी कि डेसिग्नेशन मैकेनिकल हेल्पर में वर्तमान में ये कार्यरत है, जो कि डिपार्टमेंट मैकेनिकल डिपार्टमेंट के अंतर्गत आता है और ये अभी वर्तमान में मैसूर स्टेशन पर कार्यरत हैं। इनकी यहाँ पर बिल यूनिट दी जाती है। इसके बाद यहाँ पर कैंडिडेट का आधार कार्ड नंबर है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कैंडिडेट का जो डेट ऑफ बर्थ यानी कि डीओबी है वो यहाँ पर शो किया गया है। और अभी जैसे कि आप सभी को पता है कि group-D पे लेवल वन में आता है, तो यहाँ पर उनका पे लेवल दिखाया गया है। और इनका जो नेक्स्ट इंक्रीमेंट यानी कि वेतन वृद्धि तिथि है वह 1 जनवरी 2024 को नेक्स्ट इंक्रीमेंट लगेगा। यहाँ पर इनका मोबाइल नंबर भी शो किया गया है। इसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट आप देखेंगे तो यहाँ पर ये शो किया जा रहा है कि इनका कार्यक्रम तिथि यानी कि डेट ऑफ ज्वाइनिंग 25/6/2019 को इन्होंने रेलवे को ज्वाइन किया था, यानी कि वर्तमान में इनको लगभग 4 साल हो गए हैं रेलवे में कर-, कार्यरत। इसके बाद यहाँ पर कैंडिडेट का पीएफ नंबर यानी कि भविष्य निधि खाता संख्या और इसके बाद यहाँ पर दिया गया है कि पेमेंट किस तरीके से उनको की गई है, किस बैंक में की गई है, उनका खाता संख्या क्या है और यहाँ पर पैन कार्ड से संबंधित यहाँ पर जानकारी दी गई है। अब यहाँ पर बात करते हैं कर्मचारी को पर मंथ कितनी सैलरी मिलती है और ईयरली उनको कितनी छुट्टी मिलती है। तो यहाँ पर जैसे कि आप सभी देख सकते हैं लीव बैलेंस 1/3/2023 के अनुसार एल ए पी इनकी यहाँ पर 30 पेंडिंग में दिखाई जा रही है, यानी कि 30 एल ए पी इनके पास बैलेंस है। इसके बाद यहाँ पर कार्य दिवस यानी कि मार्च में उन्होंने थर्टी फर्स्ट डे ड्यूटी किए हैं, जिससे उनका ग्रोस पे जो है वह twenty nine thousand two hundred fifty six rupees बना है। इसके बाद कुछ कटौतियाँ भी होती हैं तो उन पर भी हम नज़र डालेंगे। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कटौतियों की बात करें तो यहाँ पर तीन हज़ार पाँच सौ सैंतालीस यानी कि three thousand five hundred forty seven rupees की कुल रिकवरीज की गई है। इसके बाद जो टोटल सैलरी उनको इन हैंड दी गई है यानी कि नेट पे, तो वह twenty five thousand seven hundred nine rupees इनके अकाउंट में ट्रांसफ़र की गई है। अब यहाँ पर L H A P leave की बात करें तो यहाँ पर इस कैंडिडेट के पास अभी वर्तमान में fifty seven L H A P balance है। इसके बाद हम जानते हैं कि जो ग्रोस पे मिला है कैंडिडेट को मार्च महीने में, जो कि आप सभी को पता होगा कि ईयरली क्लोजिंग रहता है, तो यहाँ पर ओनली बेसिक पे, डियरनेस अलाउंस जिसे महंगाई भत्ता कहते हैं और ट्रांसपोर्ट अलाउंस यही दिया गया है। इसके अलावा यहाँ पर H R A, night duty allowance, travelling allowance, इस तरह के अलाउंसेज इस मंथ में नहीं दिए जाते हैं। ये सभी ऐड होकर नेक्स्ट मंथ में मिल जाएंगे। जैसे कि आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं, बेसिक पे बीस हज़ार तीन सौ रुपये है, जो कि स्टार्टिंग कैंडिडेट को जो मिलता है वह अट्ठारह हज़ार रुपये मिलता है बेसिक पे। इसके बाद यहाँ पर अभी इनको डियरनेस अलाउंस यानी कि महंगाई भत्ता सात हज़ार सात सौ चौदह रुपये मिल रहा है, जो कि लगभग थर्टी एट परसेंट है। और इंक्रीमेंट यानी कि डियरनेस अलाउंस अभी चार परसेंट से इंक्रीज़ हुआ है, तो अभी जो महंगाई भत्ता है वह भारतीय रेलवे में बयालीस परसेंट बेसिक पे का दिया जाता है। इसके बाद यहाँ पर ट्रांसपोर्ट अलाउंस दिया गया है जो कि बारह सौ बयालीस रुपये है। कटौतियाँ यानी कि रिकवरीज़ की बात करें तो यहाँ पर तीन हज़ार पाँच सौ सैंतालीस रुपये की रिकवरीज़ में रेलवे एम्प्लॉय इंश्योरेंस स्कीम के तीस रुपये, सोशल सिक्योरिटी स्कीम मैसूर के हंड्रेड रुपीज़ और रेलवे इंस्टीट्यूट एनजीओ यानी कि जिम इस तरह की फैसिलिटीज़ के पच्चीस रुपये और एनपीएस नेशनल पेंशन सिस्टम के दो हज़ार आठ सौ एक रुपये और इलेक्ट्रिक चार्जेस यानी कि इन्होंने रेलवे क्वार्टर्स लिया है तो वहाँ पर इलेक्ट्रिक यूज़ करने पर टू हंड्रेड सिक्स रुपीज़ का इनका इलेक्ट्रिक बिल चार्जेस आया है। इसके बाद हाउस रेंट की बात करें तो वन सेवेंटी रुपीज़ इसमें से डिडक्शन हुए हैं और वाटर चार्जेस पंद्रह रुपीज़ इनका लगा है। इसके बाद प्रत्येक प्रदेश जिस भी स्टेट में आप रहते हो तो उस स्टेट को आपका टैक्स जाता है, जैसे कि कर्नाटका टैक्स, कर्नाटका गवर्नमेंट को यहाँ पर टू हंड्रेड रुपीज़ का टैक्स इस कैंडिडेट के द्वारा दिए गए हैं। इसके अलावा इसमें ऐड करेंगे तो एच आर ए हो जाता है लगभग three thousand six hundred rupees का, प्लस नाइट ड्यूटी अलाउंस मिल जाता है जिससे कि दो हज़ार लगभग मान लीजिए नाइट ड्यूटी अलाउंस, और ये एच आर ए अलाउंस है। इसके अलावा ट्रैवलिंग अलाउंस मिलता है जो कि पर डे फाइव हंड्रेड रुपीज़ मिलता है। तो इस तरीके से जितने भी डेज़ आप जाते हैं, लगभग फाइव डेज़ ही जाएंगे, टेन डेज़ ही जाएंगे, तो यहाँ पर जो ट्रैवलिंग अलाउंस है वह फाइव थाउजेंड हो जाएगा। इस तरीके से इन ग्रुप डी कैंडिडेट्स की सैलरी लगभग आप सभी को ऐड करेंगे, अगर आप टेन थाउजेंड प्लस भी कर देंगे तो जो टोटल सैलरी है कैंडिडेट की लगभग थर्टी फाइव थाउजेंड प्लस बन जाएगी। तो आई होप आप सभी को वीडियो पसंद आया होगा। इसके अलावा आपके मन में किसी भी तरह का कोई डाउट या क्वेरी है तो वह आप मुझसे कमेंट बॉक्स में भी पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।